नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप लोगों का अपने ही YouTube channel VNKD study portal पर। जैसा कि आप सभी जानते हैं, हम लोग सी टेट के एग्जाम को ध्यान में रखते हुए NCERT का सीरीज स्टार्ट किए हैं। आज हम लोग इस वीडियो में क्लास सेवन्थ का polity का हम लोग दूसरा चैप्टर पढ़ेंगे। देखिए, चैप्टर का नाम है स्वास्थ्य में सरकार की भूमिका। इससे पहले देखिए हम लोग क्लास सेवन्थ का हम लोग हिस्ट्री कंप्लीट कर चुके हैं। और देखिए दोस्तों, और साथ ही साथ हम लोग क्लास सिक्स का भी हिस्ट्री, polity, ज्योग्राफी और देखिए सेवन्थ क्लास का हिस्ट्री, यह सभी हम लोग कंप्लीट कर चुके हैं। यदि आप लोग पीछे के सभी वीडियो नहीं देखे हैं और देखना चाहते हैं तो आप लोगों को वह सभी वीडियो चैनल के प्लेलिस्ट में मिल जाएगा, वहां से आप लोग जाकर देख लीजिएगा। तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं। आज हम लोग पढ़ेंगे क्लास सेवन्थ का polity का दूसरा चैप्टर पढ़ेंगे। देखिए चैप्टर का नाम है स्वास्थ्य में सरकार की भूमिका। देखिए दोस्तों, यह चैप्टर जो है आप लोगों के सी टेट के एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। यहाँ से देखिए हर बार प्रश्न पूछा गया है। तो चलिए हम लोग देखते हैं। लोकतंत्र में लोगों की यह अपेक्षा रहती है कि सरकार उनके कल्याण के लिए कार्य करे। यह शिक्षा, स्वास्थ्य, रोजगार प्रदान करने एवं गृह निर्माण, सड़कों के विकास तथा बिजली आदि उपलब्ध कराने के माध्यम से हो सकता है। इस अध्याय में हम स्वास्थ्य के अर्थ और उससे संबंधित समस्याओं को जांचेंगे। इस अध्याय के उपशीर्षकों को देखिए। आपके विचार में यह विषय सरकार के काम से किस प्रकार जुड़ा हुआ है। जैसे आप लोग करा ऊपर वाले जो दिया है यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं। देखिए सभी सरकार के ही काम है। जैसे यहाँ पर देखिए पानी की व्यवस्था करना, फिर देखिए अस्पतालों में जो है बेड की व्यवस्था कराना, इधर आप लोग देख सकते हैं डॉक्टर दिखाई दे रहा है। फिर यहाँ पर देखिए भोजन की व्यवस्था करना, यहाँ पर देखिए खाने ईंधन से संबंधित जो भी व्यवस्था करना है तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। यहाँ पर आप लोग नीचे भी देख सकते हैं, यह देखिए स्वास्थ्य से संबंधित है। फिर देखिए यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं। तो चलिए हम लोग देखते हैं आज का जो हम लोग का पहला टॉपिक है वह है स्वास्थ्य क्या है। स्वास्थ्य के बारे में हम अनेक प्रकार से सोच सकते हैं। स्वास्थ्य का अर्थ है हमारा बीमारियों और चोट आदि से मुक्त रहना। लेकिन स्वास्थ्य केवल बीमारियों से संबंधित नहीं है। आपने उपर्युक्त कोलाज में से केवल कुछ स्थितियों को ही स्वास्थ्य से जोड़कर देखा होगा। प्रायः हम ध्यान नहीं देते हैं कि उपर्युक्त हर स्थिति का संबंध स्वास्थ्य से है। बीमारी के अलावा हमारे लिए उन कारणों पर भी विचार करना आवश्यक है जो हमारे स्वास्थ्य पर प्रभाव डालते हैं। उदाहरण के लिए, यदि लोगों को पीने के लिए स्वच्छ पानी और प्रदूषण मुक्त वातावरण मिले तो वे सामान्यतया स्वस्थ रहेंगे।
दूसरी ओर यदि लोगों को भरपेट भोजन न मिले अथवा उन्हें घुटन भरी अवस्था में रहना पड़े तो उनके बीमार पड़ने की संभावना अधिक है। हम सब चाहते हैं कि हम जो भी कार्य करें चुस्ती से और ऊंचे मनोबल के साथ करें। सुस्त और अकर्मण्य रहना, चिंताग्रस्त होना और लंबे समय तक डरे सहमे रहना स्वस्थ जीवन के लक्षण नहीं हैं। हम सबको तनाव मुक्त और प्रसन्न रहना चाहिए। हमारे जीवन के ये सभी पहलू स्वास्थ्य के हिस्से हैं। अब देखिए अगला पॉइंट यहाँ पर दिया है, भारत में स्वास्थ्य सेवाएं। आइए भारत में स्वास्थ्य सेवाओं के कुछ पहलुओं का परीक्षण करें। यहाँ दी गई तालिका के प्रथम तथा द्वितीय स्तंभों में दिखाई गई स्थितियों की तुलना कीजिए। देखिए दोस्तों, यहाँ से एग्जाम में प्रश्न पूछा गया, इसलिए इसको ध्यान से आप लोग देखिएगा, क्योंकि सी टेट के एग्जाम के लिए देखिए NCERT का एक एक लाइन बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है। देखिए यह जो हम लोग पढ़ेंगे यहाँ से प्रश्न एग्जाम में पूछा गया। देखिए पहला इधर लिखा है, संसार भर में भारत में सर्वाधिक चिकित्सा महाविद्यालय हैं और यहाँ सबसे अधिक डॉक्टर तैयार किए जाते हैं। लगभग हर वर्ष तीस हजार से अधिक नए डॉक्टर योग्यता प्राप्त करते हैं। याद रखिएगा दोस्तों, एग्जाम में यह प्रश्न पूछा गया है। देखिए संसार भर में भारत में सर्वाधिक चिकित्सा महाविद्यालय हैं और यहाँ सबसे अधिक डॉक्टर तैयार किए जाते हैं। लगभग हर वर्ष तीस हजार से अधिक नए डॉक्टर योग्यता प्राप्त करते हैं। फिर देखिए दूसरे साइड लिखा है कि भारत के अधिकांश डॉक्टर शहरी क्षेत्रों में बसते हैं। ग्रामवासियों को डॉक्टर तक पहुंचने के लिए लंबी दूरी तय करनी पड़ती है। ग्रामीण क्षेत्रों में जनसंख्या के मुकाबले डॉक्टरों की संख्या काफ़ी कम है। देखिए डॉक्टरों की जो संख्या अधिक वह शहरी क्षेत्रों में है और देखिए ग्रामीण क्षेत्रों में डॉक्टरों की संख्या काफ़ी कम है। और देखिए यहाँ पर दूसरा दिया है कि दूसरा यहाँ पर देखिए लिखा है कि पिछले वर्षों में स्वास्थ्य सेवाओं की सुविधा में काफ़ी वृद्धि हुई है। सन 1950 में भारत में केवल 2717 अस्पताल थे। सन उन्नीस सौ इक्यानवे में ग्यारह हज़ार एक सौ चौहत्तर अस्पताल थे और सन 2017 में यह संख्या बढ़कर तेईस हज़ार पाँच सौ तिरासी हो गई है, यानी अस्पतालों की संख्या में वृद्धि हुई है। देखिए दूसरे तरफ लिखा है कि भारत में करीब पाँच लाख लोग प्रतिवर्ष तपेदिक यानी कि टीबी से मर जाते हैं। याद रखिएगा कि भारत में करीब पाँच लाख लोग प्रतिवर्ष तपेदिक यानी टीबी से मर जाते हैं। स्वतंत्रता प्राप्ति से अब तक इस संख्या में कोई परिवर्तन नहीं हुआ है। हर वर्ष मलेरिया के लगभग 20 लाख मामलों की रिपोर्ट प्राप्त होती है। यह संख्या कम नहीं हो रही है। और देखिए यहाँ पर तीसरा पॉइंट यह लिखा है कि भारत में विदेशों से बहुत बड़ी संख्या में इलाज कराने हेतु चिकित्सा पर्यटक आते हैं। अभी याद रखिए, देखिए दोस्तों सी टेट के एग्जाम में यहीं से प्रश्न पूछ लेता है। आप लोग सोचते हैं कि कहाँ से प्रश्न पूछ लेता है। देखिए कथन वाले प्रश्न सब यहीं से पूछे जाते हैं। लिखा है कि भारत में विदेशों से बहुत बड़ी संख्या में इलाज कराने हेतु चिकित्सा पर्यटक आते हैं। वे उपचार के लिए भारत के कुछ ऐसे अस्पतालों में आते हैं जिनकी तुलना संसार के सर्वश्रेष्ठ अस्पतालों से की जा सकती है। देखिए दूसरे तरफ लिखा है कि हम सबको पीने का स्वच्छ जल उपलब्ध नहीं करा पा रहे हैं।
संचारणीय बीमारियां पानी के द्वारा एक से दूसरे को लगती है। देखिए दोस्तों, जो सी टेट वाला जनवरी का एग्जाम हुआ उसमें यह संचारणीय बीमारी के बारे में पूछा गया है। तो देखिए, जो संचारणीय बीमारियां फैलती हैं वह पानी के द्वारा एक से दूसरे को लगती हैं। इन बीमारियों में से 21% जल जनित होती है। भी याद रखिएगा, इन बीमारियों में से 21% जल जनित होती हैं, जैसे हैजा, पेट के कीड़े और हेपेटाइटिस। अगला पॉइंट हम लोग देखते हैं, भारत विश्व का दवाइयाँ निर्मित करने वाला तीसरा बड़ा देश है। याद रखिएगा, भारत जो है विश्व का दवाइयाँ निर्मित करने वाला तीसरा बड़ा देश है और यहाँ से भारी मात्रा में दवाइयों का निर्यात होता है। भारत तो देखिए दूसरे साइड लिखा है कि भारत के समस्त बच्चों में से आधों को खाने के लिए पर्याप्त भोजन नहीं मिलता है और वे अल्प पोषण के शिकार रहते हैं। तो देख सकते हैं कितना इंपॉर्टेंट पॉइंट दिया गया था। आगे हम लोग देखते हैं, देखिए लिखा है कि बीमारियों से बचाव और उनके उपचार के लिए हमें उचित स्वास्थ्य सेवाएं चाहिए, जैसे स्वास्थ्य केंद्र, अस्पताल, परीक्षणों के लिए प्रयोगशालाएं, एम्बुलेंस की सुविधा, ब्लड बैंक आदि, जो मरीजों को आवश्यक सेवा और देखभाल उपलब्ध करा सके। ऐसी सुविधाओं की व्यवस्था को चलाने के लिए हमें स्वास्थ्य सेवकों, नर्सों, योग्य डॉक्टरों तथा अन्य विशेषज्ञों की जरूरत है जो परामर्श दे सकें, रोग की पहचान कर सकें और इलाज कर सकें। मरीजों के इलाज के लिए हमें आवश्यक दवाइयाँ व उपकरण भी चाहिए। जब हम बीमार होते हैं तो अपने इलाज के लिए हमें इन सुविधाओं की ज़रूरत पड़ती है। यहाँ देखिए एक साइड में लिखा है, इधर देखिए आप लोग, भारत में प्रायः यह कहा जाता है कि हम सबको स्वास्थ्य सेवाएं प्रदान करने में असमर्थ हैं क्योंकि सरकार के पास इसके लिए पर्याप्त धन और सुविधाएं नहीं है। आगे बढ़ते हैं, भारत में बड़ी संख्या में डॉक्टर, दवा खाने और अस्पताल हैं। देश में सार्वजनिक स्वास्थ्य सेवाओं को चलाने का पर्याप्त अनुभव और ज्ञान भी उपलब्ध है। ये ऐसे चिकित्सालय और स्वास्थ्य केंद्र हैं जिन्हें सरकार चलाती है। सरकार अपनी जनसंख्या के एक बड़े भाग की देखभाल करने में समर्थ है जो सैकड़ों और हजारों गांवों में फैली हुई हैं। इस विषय पर हम बाद में अधिक विस्तार से चर्चा करेंगे। साथ ही चिकित्सा विज्ञान में बहुत असाधारण प्रगति हुई है, जिसके चलते देश में इलाज की नई तकनीकें और विधियां उपलब्ध हैं। फिर भी दूसरा स्तंभ दिखाता है कि हमारे देश में स्वास्थ्य की स्थिति कितनी खराब है। उपर्युक्त सकारात्मक विकास के बाद भी हम जनता को उचित स्वास्थ्य सेवाएं देने में असमर्थ हैं। यह विरोधाभासजनक स्थिति है जो हमारी अपेक्षाओं के विपरीत है। हमारे देश के पास पैसा है, ज्ञान है और अनुभवी व्यक्ति हैं, फिर भी हम सबको आवश्यक स्वास्थ्य सेवाएं देने में असमर्थ हैं। हम इस अध्याय में इसके कुछ कारणों को जानेंगे। यहाँ आप लोग एक चित्र दिखाई दे रहा होगा। देखिए, यह सरकारी अस्पतालों के मरीजों को अक्सर ऐसी लंबी लाइनों में खड़े होकर इंतजार करना पड़ता है, आप लोग देख सकते हैं। अभी देखिए आगे हम लोग प्राइवेट अस्पतालों के बारे में भी जानेंगे। ये तो देखिए सरकारी अस्पतालों का हाल है। अब यहाँ पर देखिए आगे हम लोग बढ़ते हैं।
देखिए अब यहाँ पर अगला पॉइंट है, सार्वजनिक और निजी स्वास्थ्य सेवाएं। उपर्युक्त कहानी से आप समझ गए होंगे कि हम स्वास्थ्य सेवाओं को दो मोटे वर्गों में बांट सकते हैं। देखिए, एक तो सार्वजनिक स्वास्थ्य सेवाएं और दूसरा निजी स्वास्थ्य सेवा, यानी एक को देखिए सरकारी और एक को प्राइवेट कहा जाता है। देखिए सार्वजनिक स्वास्थ्य सेवाओं में हम लोग देख लेते हैं। सार्वजनिक स्वास्थ्य सेवा स्वास्थ्य केंद्रों व अस्पतालों की एक श्रृंखला है जो सरकार द्वारा चलाई जाती है। एक केंद्र व अस्पताल आपस में जुड़े हुए हैं, जिससे ये शहरी व ग्रामीण दोनों क्षेत्रों को सुविधाएं प्रदान करते हैं और सभी बीमारियां, साधारण से लेकर विशेष देखभाल की जरूरत वाली बीमारियां का इलाज प्रदान करते हैं। ग्राम के स्तर पर एक स्वास्थ्य केंद्र होता है जहां प्रायः एक नर्स और एक ग्राम स्वास्थ्य सेवक रहता है। इन्हें सामान्य बीमारियों के इलाज के लिए प्रशिक्षण दिया जाता है और वे प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र के डॉक्टरों की देखरेख में कार्य करते हैं। ग्रामीण क्षेत्र में ऐसा केंद्र कई गांवों की जरूरतों को पूरा करता है। जिला स्तर पर जिला अस्पताल होता है जो इन सभी स्वास्थ्य केंद्रों की देखरेख करता है। बड़े शहरों में कई सरकारी अस्पताल होते हैं, जैसे एक वह था जिसमें अमन को ले जाया गया था और ऐसे भी विशिष्ट सरकारी अस्पताल हैं। देखिए आगे लिखा है कि इस स्वास्थ्य सेवा को कई कारणों से सार्वजनिक कहा जाता है। सरकार ने सभी नागरिकों को स्वास्थ्य सेवाएं प्रदान करने की वचनबद्धता को पूरा करने के लिए ये अस्पताल तथा स्वास्थ्य केंद्र स्थापित किए हैं। इन सेवाओं को चलाने के लिए धन उस पैसे से आता है जो लोग सरकार को टैक्स के रूप में देते हैं, इसलिए ये सुविधाएं सबके लिए हैं। सार्वजनिक स्वास्थ्य व्यवस्था का एक महत्वपूर्ण पहलू यह है कि इसका उद्देश्य अच्छी स्वास्थ्य सेवाएं निःशुल्क या बहुत कम कीमत पर देना है, जिससे गरीब लोग भी इलाज करा सकें। स्वास्थ्य सेवाओं का अन्य महत्वपूर्ण कार्य है बीमारियों जैसे टीबी, मलेरिया, पीलिया, दस्त लगना, हैजा, चिकनगुनिया आदि को फैलने से रोकना। इसकी व्यवस्था सरकार को लोगों के सहयोग से करनी होती है, अन्यथा यह असफल हो जाएगी। उदाहरण के लिए मच्छरों को पैदा होने से रोकने के अभियान को सफल बनाने के लिए यह सुनिश्चित करना पड़ेगा कि क्षेत्र के सभी लोग अपने कूलरों व घर की छतों आदि पर पानी एकत्र न होने दें। यहाँ पर देखिए आप लोग, गांव के एक स्वास्थ्य केंद्र में मरीज को दवाई देती एक डॉक्टर, तो देख सकते हैं आप लोग। यहाँ देखिए आप लोग एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट हम लोग इसको देख लेते हैं। देखिए यहाँ पर लिखा है कि हमें सरकार को कर क्यों देना चाहिए, इसके बारे में जान लेते हैं। सरकार कर से प्राप्त धन का उपयोग विभिन्न प्रकार की सार्वजनिक सेवाओं को मुहैया करवाने में खर्च करती है, जिससे सभी नागरिकों को फायदा होता है। प्रतिरक्षा, पुलिस, न्यायिक व्यवस्था, राजमार्ग इत्यादि कुछ सेवाओं से सभी नागरिकों को लाभ होता है, अन्यथा इन सेवाओं की व्यवस्था स्वयं नागरिक नहीं कर सकते।
करों से ही कुछ विकासात्मक कार्यक्रम एवं सेवाएं उपलब्ध होती हैं, जैसे शिक्षा, स्वास्थ्य, रोजगार, सामाजिक कल्याण, व्यावसायिक प्रशिक्षण इत्यादि, जिनसे जरूरतमंद नागरिकों को लाभ मिलते हैं। करों से प्राप्त धन का उपयोग कुछ प्राकृतिक आपदाओं जैसे बाढ़, भूकंप, सुनामी आदि मामलों में राहत एवं पुनर्वास के लिए भी किया जाता है। अंतरिक्ष, परमाणु एवं प्रक्षेपास्त्रों से संबंधित कार्यक्रमों को भी करों के द्वारा प्राप्त राजस्व से ही चलाया जाता है। सरकार खास तौर से गरीबों को कुछ सेवाएं प्रदान करती हैं जो वे बाजार से नहीं खरीद पाते हैं। इसका एक उदाहरण स्वास्थ्य संबंधी सेवा है। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। देखिए, यहाँ से हम लोग आगे बढ़ेंगे। हमारे संविधान के अनुसार लोगों के हित को सुनिश्चित करना और सबको स्वास्थ्य सेवाएं प्रदान करना सरकार का प्राथमिक कर्तव्य है। सरकार को हर व्यक्ति के जीवन के अधिकार की रक्षा करनी है। यदि कोई अस्पताल समय पर व्यक्ति को इलाज नहीं प्रदान कर पाता है तो इसका तात्पर्य है कि उसे जीवन की सुरक्षा नहीं दी जा रही है। अदालत ने यह भी कहा कि यह सरकार का कर्तव्य है कि वह मरीजों को आवश्यक स्वास्थ्य सेवाएं दे, जिसमें आकस्मिक इलाज की सुविधा भी सम्मिलित हो। अस्पताल और उनके स्वास्थ्य संबंधी कर्मचारियों को आवश्यक इलाज प्रदान करने की जिम्मेदारी पूरी करनी चाहिए। तो आप लोग इधर देख सकते हैं, आप लोग एक चित्र दिखाई दे रहा होगा। देखिए, यह जो है एक सरकारी अस्पताल में अपने बीमार बच्चे के साथ एक औरत, यहाँ पर देख सकते हैं सरकारी अस्पताल की सुविधा किस प्रकार है। लिखा है कि यूनिसेफ के अनुसार हर साल 10 लाख बच्चे ऐसे संक्रमणों से मर जाते हैं जिन्हें रोक पाना संभव है। देखिए सरकारी अस्पताल का हाल है। हम लोग प्राइवेट यानी कि निजी स्वास्थ्य सेवाओं के बारे में देखेंगे। देखिए, हमारे देश में कई तरह की निजी स्वास्थ्य सेवाएं पाई जाती हैं। बड़ी संख्या में डॉक्टर अपने निजी दवाखाने चलाते हैं। ग्रामीण क्षेत्रों में पंजीकृत चिकित्सा व्यवसायी यानी आरएमपी मिल जाते हैं। शहरी क्षेत्र में बड़ी संख्या में डॉक्टर हैं, जिनमें से बहुत से विशेषज्ञ की सेवाएं प्रदान करते हैं। निजी रूप से चलाए जा रहे अस्पताल और नर्सिंग होम भी हैं। काफ़ी संख्या में प्रयोगशालाएं हैं जो परीक्षण करती है वह विशिष्ट सुविधाएं उपलब्ध कराती है, जैसे एक्सरे, अल्ट्रासाउंड आदि। ऐसी दुकानें भी हैं जहां से हम दवाइयाँ खरीद सकते हैं। जैसा कि इनके नाम से ज्ञात होता है, निजी स्वास्थ्य सेवाओं पर सरकार का स्वामित्व अथवा नियंत्रण नहीं होता। सार्वजनिक स्वास्थ्य सेवाओं के विपरीत इन निजी स्वास्थ्य संस्थाओं में मरीजों को हर सेवा के लिए बहुत धन व्यय करना पड़ता है। आज निजी स्वास्थ्य सेवाएं चारों ओर दिखाई देती हैं। अब तो बड़ी बड़ी कंपनियां अस्पताल भी चलाती हैं। कुछ कंपनियां दवाइयों को बनाने और बेचने में भी लगी है। शहरों के कोने कोने में दवाइयों की दुकानें देखी जा सकती है। देख सकते हैं आप लोग, यह जो है एक प्राइवेट अस्पताल का देखिए आप लोग एक चित्र दिखाई दे रहा होगा। दिल्ली के एक प्रमुख निजी अस्पताल में ऑपरेशन के बाद मरीजों की देखभाल का कमरा। तो देख सकते हैं यह प्राइवेट अस्पताल किस प्रकार का है और यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं सरकारी अस्पताल किस प्रकार का है। आगे हम लोग बढ़ते हैं।
स्वास्थ्य सेवा और समानता, देखिए लिखा है क्या सबके लिए पर्याप्त स्वास्थ्य सेवाएं उपलब्ध हैं। हम भारत में ऐसी स्थिति का सामना कर रहे हैं जहां निजी सेवाएं तो बढ़ रही हैं परंतु सार्वजनिक नहीं। ऐसी दशा में लोगों को मुख्यतः निजी सेवाएं ही उपलब्ध हो पाती हैं। ये शहरी क्षेत्रों में केंद्रित हैं। इन सेवाओं का मूल्य भी अपेक्षाकृत अधिक रहता है। दवाइयाँ महंगी होती हैं, बहुत से लोग उन्हें खरीदने में समर्थ नहीं होते हैं और इसलिए जब परिवार में बीमारी होती है तो उन्हें ऋण लेना पड़ता है। कुछ निजी सेवाएं अधिक कमाने के लिए प्रायः ऐसे कार्यों को प्रोत्साहित करती हैं जो सही नहीं हैं। कई बार सस्ते तरीके उपलब्ध होने पर भी उनके प्रयोग नहीं किए जा सकते हैं। उदाहरण के लिए प्रायः देखा जाता है कि कुछ चिकित्सक जरूरत से ज़्यादा दवाइयाँ, इंजेक्शन या सलाइन आदि की सलाह देते हैं, जबकि साधारण इलाज भी पर्याप्त हो सकता है। तो यहाँ पर देख सकते हैं आप लोग, देखिए यहाँ इंपॉर्टेंट करके दिया, हम लोग इस बॉक्स को देख लेते हैं। लिखा है कि भारतीय आयुर्विज्ञान परिषद का आयुर्विज्ञान नैतिक संहिता कहता है, जहाँ तक संभव हो प्रत्येक चिकित्सक को औषधियों के जेनरिक नाम ही उपचार पर्ची में लिखने चाहिए और सुनिश्चित करना चाहिए कि यह युक्ति युक्त और उपयुक्त रूप में हो। आगे बढ़ते हैं। तथ्य यह है कि जनसंख्या के 20% लोग ही बीमारी के दौरान आवश्यक दवाइयों को खरीदने में सक्षम होते हैं। याद रखिएगा, तथ्य लिखा है कि यह है कि जनसंख्या के 20% लोग ही बीमारी के दौरान आवश्यक दवाइयों को खरीदने में सक्षम होते हैं। वे लोग भी जिन्हें हम गरीब नहीं समझते हैं, दवा संबंधी खर्चों को उठाने में कठिनाई का अनुभव करते हैं। एक अध्ययन में यह पाया गया कि जो लोग अस्पताल में किसी बीमारी या चोट लगने के कारण भर्ती होते हैं, उनमें से 40% लोग खर्चों का भुगतान करने के लिए पैसे उधार लेते हैं या अपनी कुछ संपत्ति बेचते हैं। यहाँ देखिए आप लोगों को लिखा एक चित्र दिखाई दे रहा है और लिखा भी है कि ग्रामीण इलाकों में अक्सर एक जीप ही मरीजों के लिए चलता फिरता दवाखाना बनकर आती है। जैसे यहाँ पर देखिए लिखा है कि मलेरिया उन्मूलन चल चिकित्सा दल। गरीब लोगों के लिए परिवार में हर बीमारी चिंता और मुसीबत का कारण बन जाती है। इससे भी बड़ी बात यह है कि ऐसी स्थिति बार बार आती है। गरीब लोग पहले ही पोषण की कमी का शिकार होते हैं। ये परिवार उतना भोजन नहीं खाते जितना इन्हें खाना चाहिए। उन्हें जीवन की आधारभूत आवश्यकताएं जैसे पीने का पानी, घर के लिए पर्याप्त जगह, साफ वातावरण तक उपलब्ध नहीं हो पाता है और इसके लिए उनके बीमार पड़ने की संभावना अधिक रहती है। बीमारी पर होने वाले खर्चे से उनकी हालत और ख़राब हो जाती है। यहाँ आप लोग देख सकते हैं, देखिए गर्भवती महिला दिखाई दे रही है। देखिए लिखा है कि इस गर्भवती औरत को एक योग्य डॉक्टर को दिखाने के लिए कई किलोमीटर पैदल चलना पड़ रहा है। तो देख सकते हैं आप लोग।
कभी कभी केवल पैसा ही लोगों के बेहतर इलाज में बाधक नहीं होता। उदाहरण के लिए महिलाओं को तुरंत इलाज के लिए डॉक्टर के पास नहीं ले जाया जाता है। कई आदिवासी क्षेत्रों में स्वास्थ्य केंद्र कम है और वे भी अच्छी तरह नहीं चलाए जाते हैं। वहाँ निजी स्वास्थ्य सेवाएं भी उपलब्ध नहीं हैं। अब आगे हम लोग देखते हैं क्या किया जा सकता है। देखिए अगला पॉइंट है, लिखा है कि आगे देखते हैं, इसमें कोई संदेह नहीं है कि हमारे देश में लोगों के स्वास्थ्य की दशा अच्छा नहीं है। यह सरकार का उत्तरदायित्व है कि वह अपने सब नागरिकों, विशेषकर गरीबों और सुविधाहीनों को गुणात्मक स्वास्थ्य सेवाएं प्रदान करे। फिर भी लोगों का स्वास्थ्य जितना जीवन की आधारभूत सुविधाओं पर और उनकी सामाजिक स्थिति पर निर्भर है, उतना ही स्वास्थ्य सेवाओं के ऊपर भी। इसलिए लोगों के स्वास्थ्य की दशा सुधारने के लिए दोनों पक्षों का कार्य करना आवश्यक है। ऐसा करना संभव है। यहाँ पर देखिए लिखा कि अगले पृष्ठ पर दिए गए उदाहरण देखिए। देखिए दोस्तों, इसको आप लोग याद रखिएगा, यह सब S D G S D G के जो गोल्स हैं, लक्ष्य हैं। देखिए सतत विकास लक्ष्य तीन, यहाँ पर देखिए लिखा है कि उत्तम स्वास्थ्य और खुशहाली, यह जो है गोल नंबर तीन में लिखा गया है सतत सतत विकास लक्ष्य के। यहाँ पर हम देखते हैं, देखिए दोस्तों यह जो पॉइंट है यह बहुत ही इंपॉर्टेंट है, सी टेट में यहाँ से पूछा गया है। केरल का अनुभव, उन्नीस सौ छियानवे में केरल सरकार ने राज्य में कुछ महत्वपूर्ण परिवर्तन किए। राज्य के पूरे बजट का 40% पंचायतों को दे दिया गया। याद रखिएगा इस लाइन को, एग्जाम में यहाँ से पूछा गया है। तो देखिए लिखा है कि उन्नीस सौ छियानवे में केरल सरकार ने राज्य में कुछ महत्वपूर्ण परिवर्तन किए। राज्य के पूरे बजट का 40% पंचायतों को दे दिया गया। इससे पंचायतें अपनी आवश्यकताओं को योजनाबद्ध कर उनकी पूर्ति कर सकती थी। इससे गांव के लिए पीने का पानी, आहार, औरतों के विकास और शिक्षा आदि के लिए उचित व्यवस्था सुनिश्चित करना संभव हो सका। इसके फलस्वरूप जल वितरण व्यवस्था की जांच की गई, स्कूलों और आंगनवाड़ियों के काम को सुनिश्चित किया गया और गांव की विशेष समस्याओं पर ध्यान दिया गया। स्वास्थ्य केंद्रों में भी सुधार किया गया। इन सब कार्यों से स्थिति में सुधार आया। इतने प्रयत्न के बाद भी कुछ समस्याएं तो बनी रहीं, जैसे दवाइयों की कमी, अस्पतालों में अपर्याप्त बिस्तर, पर्याप्त डॉक्टरों का न होना आदि। इन समस्याओं को दूर करने की आवश्यकता है। यहाँ आप लोग देख सकते हैं, देखिए यह लिखा है कि ऊपर दिए गए भारत के नक्शे में केरल राज्य को गुलाबी रंग से दिखाया गया है। तो यहाँ पर देखिए यह केरल राज्य है। अब देखिए यह कोस्टारिका, और देखिए दोस्तों यह भी बहुत इंपॉर्टेंट यह एक देश है मध्य अमेरिका का। एग्जाम यहाँ से प्रश्न पूछा गया है, देखिएगा कितना अच्छा यह देश है।
देखिए लिखा है कि कोस्टारिका को मध्य अमेरिका का सबसे स्वस्थ देश माना जाता है। याद रखिएगा, कोस्टारिका को मध्य अमेरिका का सबसे स्वस्थ देश माना जाता है। इसका मुख्य कारण उनके संविधान में निहित है। कई वर्षों पहले कोस्टारिका ने एक बहुत महत्वपूर्ण निर्णय लिया था कि वे देश में सेना नहीं रखेंगे। इससे उन्हें सेना पर व्यय किए जाने वाले धन को लोगों की शिक्षा, स्वास्थ्य और अन्य आधारभूत जरूरतों पर खर्च करने में मदद मिली। कोस्टारिका की सरकार मानती है कि देश के विकास के लिए देश का स्वस्थ होना जरूरी है और इसलिए अपने देशवासियों के स्वास्थ्य पर बहुत ध्यान देती है। कोस्टारिका की सरकार अपने सभी निवासियों को स्वास्थ्य के लिए मूलभूत सेवाएं व सुविधाएं देती हैं, जैसे पीने का सुरक्षित पानी, सफाई, पोषण और आवास आदि। स्वास्थ्य की शिक्षा को बहुत महत्वपूर्ण माना जाता है और सभी स्तरों पर स्वास्थ्य संबंधी ज्ञान शिक्षा का एक जरूरी भाग है। तो दोस्तों यह चैप्टर खत्म हो चुका है। यहाँ पर भी याद रखिएगा आप लोग, जो सतत विकास लक्ष्य जो छठा है वह जो है जल और स्वच्छता से संबंधित है। तो देखिए यह चैप्टर खत्म हो चुका है। यदि आप लोगों को यह वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। और देखिए मैं बार बार आप लोगों से लाइक शेयर सब्सक्राइब के लिए नहीं कहता हूँ, जरूर कीजिएगा आप लोग, ताकि मैं आप लोगों के लिए और अच्छा से अच्छा कंटेंट दे सकूँ। तो मिलते हैं हम लोग अगले चैप्टर में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।